नमस्कार सभी को। और जैसे कि उत्तर प्रदेश में राजकीय विद्यालयों के ट्रांसफ़र के लिए तीन दिन का समय दिया गया है, तो ये सारे ट्रांसफ़र मानव संपदा की जो वेबसाइट है उससे होने हैं और तीन दिन का समय है चौबीस, पच्चीस और छब्बीस। तो कैसे करना है अप्लाई, क्या स्टेप्स हैं? तो सबसे पहले आप होम पर जाएंगे तो होम पर नीचे आपका न्यूज़ सेक्शन दिया होगा, इस तरीके से ये न्यूज़ सेक्शन है। न्यूज़ सेक्शन में ये व्यू वैकेंट पोस्ट पे आपको क्लिक करके सबसे पहले वैकेंसी जाननी है कि कहाँ पर वैकेंसी शो हो रही है। इसमें सेलेक्ट करेंगे 2024, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। मान लो आपको अगर आज़मगढ़ में चाहिए तो आज़मगढ़ में यहाँ पे हम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। कैडर, कैडर में आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हो, lecturer GIC या एलटी ग्रेड GIC। तो जैसे अगर एलटी ग्रेड के लिए हैं तो एलटी ग्रेड सेलेक्ट करेंगे। नीचे फिर सबमिट अगर कर दोगे तो इस तरीके से आपकी वैकेंसीज आ जाएंगी कि आजमगढ़ में कहाँ कहाँ पर वैकेंसी हैं। जैसे government girls inter college Nandau Mohammadpur, तो यहाँ पर फीमेल हिंदी की एक है, इंग्लिश की एक है, आर्ट्स की। तो ऐसे ही आपके सामने इस तरीके से विद्यालय खुल जाएंगे, उनमें आप लोग अपनी सीट्स देख लीजिए। इसमें फ़ीमेल और ओपन करके ही सीट्स आएंगी। ओपन का मतलब है जिसमें फ़ीमेल और मेल दोनों जा सकते हैं। फ़ीमेल में जो वैकेंसी है वहाँ पर केवल फ़ीमेल ही अप्लाई कर सकती हैं। तो जो मेल हैं तो मेल के लिए जैसे ये आप देख सकते हैं serial number 16 government high school Kharanti LT grade GIC assistant teacher English open 1। तो ये जहाँ जहाँ ओपन लिखा है ये सीट्स मतलब हैं इनमें मेल और फीमेल दोनों कर सकते हैं, लेकिन मेल जो है फीमेल वाले में नहीं जा सकते। तो इस तरीके से आप अपने डिस्ट्रिक्ट की सीट्स देख लें। फिर जब हम ऊपर जाएंगे, यहाँ से मान लो हमारे, हमारा मनपसंद जो भी विद्यालय हम चाहते हैं ट्रांसफ़र, जैसे कि आ, हमें लगा कि आ, ये जैसे हमें करना है इसमें government high school Kharanti English के लिए एक वैकेंसी है, तो ऐसे करके वो विद्यालय आप लोग देख लीजिए जहाँ पर आपके सीट की वैकेंसी दिखा रही है। फिर आप इसमें जाएंगे, लॉगिन करेंगे। लॉगिन में सबसे पहले हमें क्या करना है, अपना डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है। सभी को पता हमारा सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट है। फिर हम यूज़र आईडी डालेंगे, तो यूज़र आईडी आप लोग डाल लीजिएगा। तो इस तरीके से यूज़र आईडी जब आपका हो जाएगा, इसमें पासवर्ड आप लोग फिल करेंगे।
फिर हम कैप्चा अपना फिल करेंगे। और फिर हम लॉगिन कर देंगे। तो इस तरीके से लॉगिन करने के बाद हमारा ये मॉड्यूल ओपन होके आ जाएगा। फिर हम क्या करेंगे कि सबसे पहले ये ऑप्शन जो दिया है यहाँ पर अपॉइंटमेंट एंड पोस्टिंग का, आप लोग देख सकते हैं। तो अपॉइंटमेंट एंड पोस्टिंग पे हम क्लिक करेंगे। सबसे पहला ऑप्शन आएगा आपका मेरिट बेस्ड ट्रांसफ़र, फिर रिक्वेस्ट बेस्ड ट्रांसफ़र, फिर पॉलिसी ट्रांसफ़र, फिर पोस्टिंग ऑन प्रमोशन। तो हमें रिक्वेस्ट बेस्ड ट्रांसफ़र सेलेक्ट करना है। तो रिक्वेस्ट बेस्ड ट्रांसफ़र के बाद इधर आएगा apply for request based transfer. तो इसमें अप्लाई पर हम क्लिक कर देंगे तो इस तरीके का हमारे पास ये ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो जब यहाँ पर ऑप्शन आएगा तो सबसे पहले हमें अपना रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट करना है। तो सेलेक्ट रिपोर्टिंग ऑफिसर पे जब हम क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपके पास इंटरफेस खुलेगा, जिसमें आएगा add a reporting officer, list of reporting officer. तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे ऐड ए रिपोर्टिंग ऑफिसर पे, तो यहाँ आप देखेंगे एक तो फिक्स बाय ई कोड, अगर आपको अपने डी I O sir का मानव संपदा कोड पता है जो कि एक लिस्ट जारी हुई है जिसमें दिया गया है, सिंपल फिल करके उससे भी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए किसके लिए कर रहे हैं, ट्रांसफ़र के लिए कर रहे हैं, ट्रांसफ़र पे जाके फिर यहाँ पर सीधे आप रिपोर्टिंग ऑफिसर का E H R M S code जो है फिल करके उनको ऐड कर सकते हैं। मान लो आपके पास वो लिस्ट नहीं है तो फिक्स बाय सर्च पे भी जाके आप कर सकते हैं। तो ऑनलाइन सर्विस ट्रांसफ़र डिपार्टमेंट में आपको यहाँ पर जाना है, सेकेंडरी एजुकेशन नीचे दिया होगा।
ये है सेकेंडरी एजुकेशन। डायरेक्टरेट, डायरेक्टरेट में आपका डायरेक्टरेट ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन रहेगा। पोस्टिंग डिस्ट्रिक्ट, अब आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में पोस्टेड हैं तो वहाँ का आप डालिएगा, क्योंकि उनका ही हमें फिल करना है। तो जैसे ये हमने डाल लिया। फिर आपका reporting officer, office of DIS हो जाएगा, ठीक है। पोस्टिंग ऑफिस, पोस्टिंग ऑफिस में भी आप देख लीजिएगा, इसमें आपका मतलब उनका पड़ेगा डीआईएस सर का, ठीक है। तो इस तरीके से हम्म, इसमें नीचे हम जाएंगे, ऑफिस ऑफ डीआईएस, ठीक है। पोस्टिंग ऑफिस मतलब ऑफिस ऑफ डीआईएस ही आएगा, मतलब रिपोर्टिंग ऑफिस और पोस्टिंग ऑफिस सेम रहेगा। मतलब यहाँ पर जब आप जिसको ऐड कर रहे हैं उसकी इंफॉर्मेशन मांगी गई है, ठीक है। तो आप अपना रिपोर्टिंग ऑफिसर ऐड कर रहे हैं तो रिपोर्टिंग ऑफिसर कहाँ पोस्टेड हैं तो उनकी इंफॉर्मेशन देनी है। डिजिग्नेशन क्या है, डिजिग्नेशन में देख लीजिए, ऑब्वियसली डीआईएस हैं तो डीआईएस का ऑप्शन इसमें देख लीजिए कहाँ पर है। ये होगा डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल, ठीक है। तो आपको डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स करना है। फिर एम्प्लॉय नेम, तो जो होंगे वही आ जाएंगे, जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट के होंगे डीआईएस उनका नाम आ जाएगा। तो ये है जब आपको उनका मानव संपदा कोड नहीं पता है, इस तरीके से बाय फिक्स सर्च करके आप कर सकते हैं। और अगर उनका कोड पता है तो सीधे आप फिक्स बाय ई कोड में उनका मानव संपदा कोड डालेंगे, वैसे ही उनका नाम आके खुल जाएगा। इसको कर ले सेव। जब ये इस तरीके से आएगा, आर यू श्योर, इसको कर दें ओके, डेटा सेव्ड सक्सेसफुली, तो यानी ये आपका अब सेव हो गया है, ठीक है। इसके बाद फिर हम जाएंगे अपॉइंटमेंट पोस्टिंग पे, request based transfer, apply for request transfer. अब ये रिपोर्टिंग ऑफिसर आपके ऑलरेडी इसमें ऐड हैं। फिर इसके बाद है पेंडिंग कोर्ट केस, नो, कोई भी कोर्ट केस आपके अगेंस्ट नहीं है। Ground of transfer exemption request, तो यहाँ पर आप जो है अपना ग्राउंड सेलेक्ट कर लें, किस ग्राउंड पर आप कर रहे हैं। आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं या टू ईयर की सर्विस है या प्रेसिडेंट सेक्रेटरी ऑफ यूनियन, इन दो में से जैसे तीन ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। हालांकि तमाम ऑप्शन और भी आते हैं, वेट ज़रा मैं देख रहा हूँ। रिपोर्टिंग ऑफिसर ये हो गया, वन मिनट, अपॉइंटमेंट पोस्टिंग, तो ये रिक्वेस्ट बेस्ड, फिर apply for, wait wait wait, ये गलत हो रहा है हमसे, रिक्वेस्ट बेस्ड बेस्ड और फिर अप्लाई फॉर रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र, हाँ तभी वो अलग तरीके से खुल रहा था। अब ये इस तरीके का खुल के आएगा, ठीक है, वो मेरा एग्जेम्पशन में क्लिक हो गया था। तो जब इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा तो यहाँ पे रिक्वेस्ट टाइप में आपको जनरल करना है, ठीक है। पेंडिंग कोर्ट केस में नो करना है। ग्राउंड ऑफ ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट में अपना ग्राउंड सेलेक्ट कर लिया, अगर क्रिटिकल इलनेस है तो इसको, फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो सेकेंड वाला, डिवोर्स हुआ है तो थर्ड वाला, विडो है तो फोर्थ वाला, स्पाउस आपके वर्किंग है तो स्पाउस वाला। अगर इनमें से कोई भी वेटेज नहीं है तब आप अदर्स सेलेक्ट करेंगे। अगर आपकी सर्विस अट्ठावन साल हो चुकी है, मतलब आप अट्ठावन साल के हो चुके हैं, सर्विस नहीं सॉरी, आपकी एज फिफ्टी एट ईयर्स हो चुकी है, दो साल आपके सर्विस के बचे हैं, तो less than two years service वाला आप सेलेक्ट करेंगे। मेंटल सिक चाइल्ड, अगर आपका बच्चा कुछ इस तरीके से है, या एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट पोस्टिंग, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसमें से जो भी आपका हो, या म्यूचुअल ट्रांसफ़र आप चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब जैसे स्पाउस ग्राउंड पर लेना है तो हमने स्पाउस जैसे सेलेक्ट कर दिया। अब इसमें मांगेंगे ऑर्गेनाइजेशन टाइप। यहाँ पर यह है कि आपको जो आपके स्पाउस हैं उनका प्रूफ यहाँ पर लगाना है। तो जैसे उनका गवर्नमेंट, इसमें गवर्नमेंट आ रहा, प्राइवेट आ रहा, पीएसयू, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, तो गवर्नमेंट। ऑर्गेनाइजेशन नेम, किस ऑर्गेनाइजेशन में है आपकी पत्नी या पति, तो वो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे सेकेंडरी एजुकेशन है तो सेकेंडरी हम डालेंगे। फिर उसके बाद प्लेस ऑफ पोस्टिंग, इनकी पोस्टिंग कहाँ है, जो आपके स्पाउस हैं उनकी पोस्टिंग कहाँ है वो डालनी है। किस पोस्ट पर हैं तो वो इसमें डालना है, ठीक। फिर ये सपोर्टिंग सर्टिफिकेट, जैसे आपने अगर स्पाउस का लिया है तो स्पाउस के केस में सबसे पहले आपका होना चाहिए मैरिज सर्टिफिकेट, क्योंकि मैरिज सर्टिफिकेट ये एक प्रूफ होगा कि आप जिसका ग्राउंड दिखा रहे हैं उससे आपकी शादी हुई है। फिर उस व्यक्ति का सर्विस सर्टिफिकेट होना चाहिए। इन दोनों पेज की एक ही पीडीएफ में बना ले और यहाँ पर चूज़ फाइल में करके यहाँ से उठा के आप इसको सेलेक्ट कर लें, ठीक है। चूज़ फाइल में जो पीडीएफ होनी चाहिए वो हंड्रेड के बी से ऊपर की नहीं होनी चाहिए। J P G, J P E G, P D F किसी भी फॉर्मेट में हो कोई समस्या नहीं है।
तो इस तरीके का प्रोसेस करने के बाद, और ये जो प्रोसेस खुला है ग्राउंड ऑफ ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट, अगर आप अदर्स सेलेक्ट करेंगे, जैसे ये तो हमने बता दिया जब आप कोई सेलेक्ट करेंगे उस तरीके से अपना कोई ग्राउंड दिखाएंगे, मान लो हमने अदर्स किया तो अदर्स में नहीं आएगा। अदर्स में सिर्फ यहाँ पर आप चाहें तो एन ए लिख सकते हैं या चाहें तो आ, कुछ भी दिखा सकते हैं, मदर्स इलनेस, फादर्स इलनेस या बच्चे का, मतलब जो भी आप या दूरी है, जो भी आप लिखना चाहें इसमें अपना रिमार्क दे सकते हैं। ठीक है, अदर्स के केस में सिर्फ ये करना है। स्पाउस के केस में क्या होगा, आपको पीडीएफ अपलोड करनी है और पूरा जिस जो स्पाउस आपका है उसकी डिटेल फिल करनी है। अब जैसे मान लो अगर आप डिवोर्सी का करते हैं तो इसमें डिवोर्सी का सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है। आप विडो करते हैं तो विडो में तो फिर कोई दिक्कत नहीं, उसमें कोई भी आपसे ऑप्शन नहीं मांग रहे हैं, सिर्फ विडो करके आप आगे बढ़ सकते हैं। सारे ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें मांग रहे हैं। क्रिटिकल इलनेस, क्रिटिकल इलनेस में भी किसको समस्या है तो उसका रिलेशन क्या है, टाइप ऑफ इलनेस क्या है और ड्यूरेशन कब से है, और उसकी आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी सबमिट करेंगे। फिज़िकली हैंडीकैप्ड में भी वही सेम चीज़ें हैं, आप सारी फिल करेंगे और वो प्रूफ सबमिट करेंगे जिसमें फिज़िकली हैंडीकैप प्रूव हो सके कि आप हैं या आपका बच्चा, या मतलब कई सारे क्लॉज दिए आप वो दिए हैं, आप में परिशिष्ट आ में देख लीजिएगा। लेस देन टू इयर्स में भी आपको कुछ नहीं अपलोड करना है, सिर्फ रिमार्क देना है, ठीक। मेंटली सिक चाइल्ड में भी कुछ नहीं करना है, सिर्फ रिमार्क देना। बाद में आप जब आपको डी सर बुलाएंगे वहाँ पर आपको अपनी पत्रावली लेकर जाना है। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट पोस्टिंग में भी सिर्फ आपको रिमार्क देना, कुछ भी अपलोड नहीं करना है। म्यूचुअल ट्रांसफ़र का भी ऑप्शन आ रहा है, अगर आपने कोई म्यूचुअल ट्रांसफ़र ढूंढ रखा है तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप म्यूचुअल ट्रांसफ़र में वो स्कूल भर दीजिए जिससे आपकी बात हुई है और उससे कह दो कि आप वो आपका विद्यालय भर दें तो भी हो जाएगा। फिर इसके बाद जैसे कि बहुत सारे केसेस हैं, स्पाउस का मैंने बता दिया, अदर वाले ज़्यादा केसेस हैं तो अदर में आप कोई भी रिमार्क दे दें। यहाँ पर जो मैंने मान लो एन ए कर दिया। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन होगा select maximum five choices one by one. इसमें ऑर्गेनाइजेशन आपका है, directorate of secondary education already, office state है, डिस्ट्रिक्ट, कौन सा डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है, कहाँ आपको ट्रांसफ़र चाहिए। जैसे हमें ट्रांसफ़र मान लो चाहिए आजमगढ़ में, तो आजमगढ़ सेलेक्ट कर लिया। अब उधर जो हमने जैसे यहाँ पर जब एनी ऑफिस करेंगे तो यहाँ पे सारे विद्यालय खुलेंगे आपके आजमगढ़ के, लेकिन सारे नहीं हमें सेलेक्ट करने हैं। हमने जो उधर लिस्ट देखी थी, लिस्ट से जो विद्यालय हमने नोट किए थे, वही कोई एक विद्यालय सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मान लो हमने देखा था government girls inter college Azamgarh में मेरे पोस्ट की वैकेंसी थी, हमने इस पर क्लिक किया, सेलेक्ट कर लिया। फिर सेलेक्ट पे ऑप्शन करेंगे, ये नीचे हमारी आ गई, देख सकते हो आप, ये क्रॉस बना है और ये नीचे लिखा government girls inter college Azamgarh Azamgarh, यानी एक विद्यालय हमारा सेलेक्ट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, दूसरा विद्यालय सेलेक्ट करेंगे, सेम जो ये ऑफिस लिखा जहाँ पे हमने government girls inter college select किया है, इसी पे हम फिर से क्लिक करेंगे। फिर हम दूसरा कोई विद्यालय देखेंगे, जैसे government girls inter college Barwan Lalganj, इसको भी हमने सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया तो ये भी नीचे आ गया। ठीक है, दो विद्यालय हमारे सेलेक्ट हो गए। फिर हमने उधर जो पोस्ट देखी थी उसमें से ही कोई तीसरा विद्यालय, जैसे गवर्नमेंट हाई स्कूल फतेहपुर हम करेंगे, इसको भी सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे, तीन विद्यालय नीचे आ गए। मैक्स पाँच करने हैं, आप चाहें तो पाँच कर सकते हैं, चाहें तो दो कर सकते हो, चाहे एक कर सकते हो, चाहे तीन कर सकते हो, चाहे चार कर सकते हो, पाँच से ज़्यादा नहीं होंगे। इसी तरीके से आप अगर डिस्ट्रिक्ट भी चेंज करना चाहते हैं, जैसे हमने हमें चलो अब आजमगढ़ हो गया, हमारे पड़ोस में कोई ज़िला है, ठीक है, उसमें हमें जाना है, मान लो मऊ में हमें जाना है, तो हम देख रहे हैं कि अगर आजमगढ़ नहीं मिला तो मऊ को भी हम ऑप्शन के रूप में रख सकते हैं। फिर उसमें भी सेम वही है, हमने कोई भी विद्यालय एक सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करके चार हो गए। फिर हमें लगा कि उसका हमारा आजमगढ़ का और कोई नियर बाई स्टेट है तो वो भी सिलेक्ट कर सकते हो आप। तो जब ऐसे सेलेक्ट कर लोगे तो पांच विद्यालय आ जाएंगे। फिर ये फिनिश एंड सबमिट आपको दिख रहा है, फिनिश एंड सबमिट पे जब आप कर देंगे क्लिक, फाइनली आपका सबमिट हो जाएगा। तो हमने आपको प्रोसेस बता दिया है, तीन चार स्टेप हैं। सबसे पहले आपको लिस्ट जो न्यूज़ सेक्शन में वैकेंसी देखनी है वो विद्यालय नोट कर लेने हैं जहां हमें ट्रांसफ़र चाहिए, जहां पर हमारी पोस्ट की वैकेंसी होगी। ठीक, उसके बाद हम अपॉइंटमेंट एंड पोस्टिंग वेज जब सेलेक्ट करेंगे तो हमने प्रोसेस बता दिया है क्या क्या उसमें करना है। फिर उसके बाद हमें अपना रिपोर्टिंग ऑफिसर को ऐड करना। रिपोर्टिंग ऑफिसर को ऐड करने के दो तरीके हैं, उनकी मानव संपदा आईडी को लेकर भी ऐड कर सकते हैं, दूसरा जो डिटेल है उससे भी हम सर्च करके भी कर सकते हैं। फिर जब वो ऐड हो जाएंगे तो यहाँ पे जनरल करना है, नो करना है, ग्राउंड ऑफ ट्रांसफ़र आपको सेलेक्ट करना है, जो भी है। अगर स्पाउस का केस है तो हमने दो बताए हैं, ठीक है। मेरा सेशन ये लॉग आउट होने वाला क्योंकि टाइम हो गया काफ़ी, तो ये चीज़ें हैं। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। I think समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। फिर उसके बाद जब आपका हो जाएगा तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इस पेज का। यहाँ पे आपके विद्यालय आ जाएंगे, यहाँ पे प्रीवियसली सबमिटेड रिक्वेस्ट है तो यहाँ पे रिक्वेस्ट आई भी जब सबमिट कर देंगे तो इस तरीके से सब आ जाएगा, पेंडिंग दिखाएगा, उसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिएगा। फिर आपको वो सारे डॉक्यूमेंट लगा के जब आपके डी I sir आपको बुलाएंगे, क्योंकि जितने लोग ट्रांसफ़र डिस्ट्रिक्ट से करेंगे उनको ऑफिस बुलाया जाएगा, तो वहाँ पे सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लेकर आपको जाना है और दिखाने हैं उनको। तो ये है तरीका करने का, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा, मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको बता दिया किस तरीके से करना है, ठीक है। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न है आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।